Namaskar doston, सब्जी एक ऐसी चीज़ है जो गरीब से लेकर अमीर की झोंपड़ी तक, या यूँ कह सकते हैं अमीर से लेकर गरीब की झोंपड़ी तक ज़रूर मिलती है। और एक टाइम नहीं, कम से कम दो टाइम सब्जी का उपयोग किया जाता है। खाना बनाने में सब्जी की अहम भूमिका होती है। ऐसी स्थिति में यदि ये बिजनेस किया जाए तो बहुत अच्छा बिजनेस हो सकता है। आप लोग चाहे गांव से हों, आप लोग चाहे शहर से हों, आप लोग चाहे गरीब परिवार से हों अथवा आप लोग किसी धनवान परिवार से हों, सब्जी का बिजनेस करने के लिए आपको न तो कोई डिग्री की ज़रूरत होती है, ना ही कोई ज़्यादा पढ़ाई की ज़रूरत होती है। जिन लोगों को सब्जी खरीदना आता है वो लोग सब्जी बेच भी सकते हैं और सब्जी बेच करके अच्छा पैसा कमाया जा सकता है। आज इसी विषय विषय पर वीडियो बनाया गया है, इसलिए यदि आपको ये व्यवसाय करना है तो आपको निश्चित रूप से ये पता होना चाहिए कि सब्जी का व्यवसाय कैसे करें, सब्जी का व्यवसाय करने में कौन-कौन सी दिक्कतें आती हैं, सब्जी का व्यवसाय करने में कितना रुपया आपको चाहिए और सब्जी का व्यवसाय करने में आपको कितना प्रॉफिट हो सकता है, सब्जी का व्यवसाय आपको कौन सी गली में किया जाना चाहिए, कौन सी जगह किया जाने चाहिए और सब्जी का व्यवसाय आप कैसे कर सकते हैं। यदि इन सारी बातों के सवाल आप गूगल पर, यूट्यूब पर सर्च करते रहते हैं तो आइए मेरे साथ जुड़िए। नमस्कार दोस्तों, हमारी चैनल दो साथी टीवी पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज बात करते हैं सब्जी का बिजनेस कैसे करें। दोस्तों, सब्जी का बिजनेस करने के लिए आप चार तरीके से सब्जी का बिजनेस कर सकते हैं। पहला तरीका है सब्जी का बिजनेस करने के लिए आप किसी भी अपनी शहर की सब्जी मंडी में सुबह पाँच बजे जाइए, साढ़े पाँच सवा पाँच बजे जैसे ही सब्जी की मंडी खुलती है वहाँ थोक में सब्जियाँ बेची जाती हैं। आप यदि रिटेल का व्यवसाय करना चाहते हैं सब्जी का तो रिटेल के हिसाब से ख़रीद के लाइए, और यदि आप दुकान लगा करके यानी रेहड़ी लगा करके आप यदि सब्जी का व्यवसाय करते हैं तो उस हिसाब से ख़रीद के लाइए। कितनी लानी है आपको, अलग-अलग वैरायटीज लाइए, एक नहीं बीस प्रकार की सब्जियां आपके ठेले पर होनी चाहिए और आप अच्छे से व्यवसाय कर सकते हैं। यदि आप कोई दुकान लगा करके सब्जी का सब्जी की दुकान लगाते हैं तो ऐसी स्थिति में कम से कम पच्चीस तीस प्रकार की आपके पास सब्जियां होनी चाहिए और साथ में पच्चीस तीस प्रकार के फल फ्रूट्स भी होने चाहिए।
यदि आप होलसेल की सब्जी की दुकान चलाना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको बड़े पैकेट्स के अंदर सब्जी खरीद कर लानी होती है, जो आप ट्रकों से या पिकअप से या गाड़ियों से मंगवा सकते हैं, बड़े शहरों से मंगवा सकते हैं, आपके आसपास के गांवों से खरीद करके ला सकते हैं। कई तरह से सब्जी का व्यवसाय किया जाता जा सकता है। अब बात आती है कि सब्जी के व्यवसाय करने में आपको कितने आदमियों की आवश्यकता होती है। देखिए दोस्तों, सब्जी का व्यवसाय करने के लिए यदि आप रेडी ठेले पर सब्जी की दुकान करते हैं और घूम घूम कर बेचते हैं तो आप एकल आदमी, सिर्फ एक आदमी ये बिजनेस कर सकता है और अच्छा पैसा कमा सकता है। दूसरी बात, यदि आप किसी पिकअप में सब्जी डाल करके या जीप में सब्जी डाल करके बेचते हैं गाँव में घूम घूम करके, तो इसमें दो आदमी आपको कम से कम चाहिए। एक एक गाड़ी को चलाने वाला चाहिए ड्राइवर, और दूसरा आदमी बेचने वाला चाहिए। यदि दोनों आदमी आपके पास नहीं भी होते हैं तो एक आदमी वही आदमी गाड़ी की ड्राइविंग कर सकता है और वही आदमी गाड़ी खड़ी करके एक जगह सब्जी बेच सकता है। अब बात आती है सब्जी की दुकान लगाने में कितने आदमियों की ज़रूरत चाहिए। तो सब्जी की दुकान लगाने के लिए आपको कम से कम दो आदमियों की ज़रूरत होती है। एक आदमी सुबह जा कर के सब्जी खरीद कर लाएगा और दूसरा आदमी उससे पहले दुकान खोल के तैयार रखेगा और फिर दिन भर में सब्जियां व्यवस्थित रूप से सजानी पड़ती हैं और दिन भर में ग्राहक आते जाते रहते हैं। उस स्थिति में एक आदमी पैकिंग वगैरह करने के लिए, भाव ताव बताने के लिए और दूसरा आदमी सब्जियां ला ला करके देने में मदद करता है। इसी तरह व्यवसाय चलता रहता है। अब बात करते हैं कि सब्जी के व्यवसाय में कितना पैसा लगता है। दोस्तों, यदि आप रेडी ठेले से सब्जी का व्यवसाय करते हैं तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा पूंजी की ज़रूरत नहीं होती है। ये व्यवसाय आप दस हज़ार रुपये से शुरू कर सकते हैं। आप दस हज़ार रुपये की डेली सब्जी लाइए, अपने रेडी ठेले पर सजाइए और अच्छा मुनाफा कमा करके घर जाइए। यदि आप यही व्यवसाय जीप में या पिकअप में करते हैं तो इसके लिए आपको कम से कम पचास हज़ार रुपये की ज़रूरत होती है और आप दिन भर में पचास हज़ार रुपये की सब्जियां बेच देते हैं और दूसरे दिन फिर पचास हज़ार रुपये की सब्जियां, क्योंकि कलेक्शन आपके पास नकदी का व्यवसाय रखिए, नकदी का काम कीजिए, तो दूसरे दिन आपको ये बेच सकते, आप अपन दोबारा खरीद के ला सकते हैं। अब बात करते हैं कि आप यदि दुकान लगा करके ये व्यवसाय करते हैं तो दुकान लगा करके आप ये व्यवसाय करते हैं तो कम से कम आपको एक लाख रुपए की पूंजी की आवश्यकता होती है, एक दुकान की आवश्यकता होती है और अच्छा पैसा कमाया जा सकता है। अब बात करते हैं कि सब्जी के व्यवसाय में कमाई कितनी है। देखिए दोस्तों, यदि आप रेडी ठेला लगा करके सब्जी बेचते हैं तो इसमें 25 से 30 परसेंट की नेट कमाई आपके कम से कम हो जाती है।
और यदि आप पिकअप वगैरह में बेचते हैं तो 20 परसेंट के आसपास के आपकी कमाई होती है। और यदि आप दुकान लगा करके सब्जी बेचते हैं तो इसमें आपको 15 से 20 परसेंट की कमाई निश्चित रूप से हो जाती है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपके सब्जी खरीदने के ऊपर डिपेंड करता है। तीनों ही तरह में आपकी सब्जी खरीदने और बेचने की कला जिसको आती है वो आदमी इसमें ज़्यादा सक्सेस हो सकता है। वीडियो पसंद कर आता है तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा और हमारी चैनल दो साथी टीवी यदि आपने अभी तक नहीं सब्सक्राइब करी है तो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि आने वाले वीडियोज़ आपको बहुत आनंद।